जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल Ahamad Technology में। o level January 2023 में जो एग्ज़ाम होने वाले हैं o level के, उनको लेकर बच्चों के मन में काफ़ी कन्फ्यूज़न है, काफ़ी डाउट है। बार बार कोई बच्चा किस टॉपिक पे कमेंट करता है तो वहाँ पे देखिए आपको समझाना पॉसिबल नहीं है कमेंट बॉक्स में। तो जो भी आपके टॉपिक मेरे को मिले हैं, सबसे ज़्यादा जिस पे आपके कमेंट आए हैं उन्हीं टॉपिक को मैंने लिया है और पूरी अच्छे तरीके से आपको समझाने की कोशिश करेंगे कि जो भी आपके डाउट हैं वो क्लियर हो जाएं, एक भी आपका डाउट ना रहे। ठीक है, आगे बढ़ने से पहले एक बात बता दें, अगर आप o level की तैयारी कर रहे हैं और JANUARY 2023 में आप एग्ज़ाम देने वाले हैं तो हमारा जो टेलीग्राम ग्रुप है Ahamad Technology for O level के नाम से, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पर o level के रिगार्डिंग जो भी नोटिफिकेशन कंटेंट आता है आपको वहाँ पर प्रोवाइड करा दिया जाता है। तो अगर आप सच में तैयारी कर रहे हैं तो आप उसको ज़रूर ज्वाइन कर लें। Ahamad Technology for O level के नाम से टेलीग्राम पर सर्च करना, वहाँ पर आपको चैनल मिल जाएगा। चैनल का लोगो मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार कि किस तरीके का लोगो मिलेगा आपको वहाँ पे। टेलीग्राम चैनल है तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं अगर आप o level की तैयारी कर रहे हैं। जो भी नोटिफिकेशन o level के रिगार्डिंग मिलेगा वो आपको यहाँ पर दे दिया जाएगा और जो भी स्टडी मटेरियल है वो आपको यहाँ पर प्रोवाइड कर दिया जाता है। तो आप इसको ज़रूर ज्वाइन कर लें अगर आप o level की तैयारी कर रहे हैं तो। ठीक है, तो अब चलिए बात करते हैं कि आपके जो o level के एग्ज़ाम होने वाले हैं JANUARY 2023 में, उनको लेकर आपके मन में जो भी डाउट हैं उनको हम देखते हैं क्या है और आपको समझाने की कोशिश करते हैं। कमेंट हमारे पास आ रहे हैं वो इस बात पे आ रहे हैं, इस टॉपिक पे हैं कि सर हमारे जो एग्ज़ाम होंगे JANUARY 2023 में वो ऑनलाइन होंगे या फिर वो ऑफलाइन होंगे। कहने का मतलब क्या वो कंप्यूटर पे होंगे ट्रिपल सी एग्ज़ाम की तरह, या इसी तरह जो जैसे जुलाई में हुए हैं ओ एम आर पे होंगे, कैसे होंगे हमारे एग्ज़ाम। तो देखिए जो आपके जुलाई सॉरी JANUARY दो दो हज़ार तेईस में जो आपके एग्ज़ाम होने वाले हैं o level के, उनके जो नाइन्टी परसेंटेज चांसेस है ना वो हैं आपके कि वो ऑफलाइन ही हो, पहले की तरह ओ एम आर पे ही आपके एग्ज़ाम होंगे। नाइन्टी परसेंटेज ये चांस है, दस परसेंट के हम नहीं बोलते क्योंकि नेलेट के पास अभी इतने सेंटर नहीं है कि आपके वो एग्ज़ाम ट्रिपल सी की तरह ऑनलाइन कराएं कंप्यूटर पे। ठीक है, इतने सेंटर अभी नेलेट के पास अवेलेबल नहीं है, तो इसीलिए आपका जो एग्ज़ाम है JANUARY 2023 वाला वो इस बार भी आपका ऑफलाइन ही होगा जहाँ तक के चांस है नाइन्टी परसेंट। ठीक है, दस परसेंट की उम्मीद हो सकता है ऑनलाइन हो जाए, लेकिन हमें नहीं है क्योंकि ऑफलाइन ही आपका एग्ज़ाम होगा। हो सकता है जुलाई 2023 में आपके एग्ज़ाम ऑनलाइन हो जाए, अपने जो नेलेट है वो इतने सेंटर रजिस्टर कर ले आपके अपने के आपके जो एग्ज़ाम है वो ऑनलाइन कराएं, लेकिन JANUARY 2023 तक ये पॉसिबल नहीं हो पाएगा। तो एग्ज़ाम जो आप समझ लें कि आपके ऑफलाइन ही होंगे। कहने का मतलब ओ एम आर आपको मिलेगी, ओ एम आर शीट जिसमें चार ऑप्शन होते हैं और उसमें जो क्वेश्चन आएंगे सारे के सारे सौ क्वेश्चन आएंगे, MCQ टाइप के चार ऑप्शन मिलेंगे, जो उन सभी सही आपको लगता है ए बी सी डी में वो आपको फिल कर देना है और ओ एम आर पे आपको, ठीक है, सौ क्वेश्चन आएंगे, सौ के सौ करने होंगे, नेगेटिव मार्किंग होगी नहीं उसमें, तो आप सौ के सौ ही करके आएँ, दो घंटे का टाइम दिया जाएगा आपको। तो ठीक है, एग्ज़ाम जो होंगे मैंने आपको बता दिया है ऑफलाइन होने के ज़्यादा चांसेज हैं। दूसरा क्वेश्चन है जो new exam pattern आया है o level का आप जानते हैं एग्ज़ाम पैटर्न चेंज हो गया, पहले लिखने का आता था थ्योरिकल, तो वो हटा दिया है नेलेट ने, तो ये क्या है, इससे फ़ायदा हुआ है या नुकसान हुआ है आपको, उसके बारे में थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं।
New exam pattern है, इससे बच्चों को फ़ायदा भी हुआ है और कुछ बच्चे बोलते हैं कि ये गलत है, ये मतलब ऐसा नहीं होना चाहिए था, पहले वाला ही जो पैटर्न था वो सही था। इसमें दिक्कत ये है क्योंकि जो आपको सौ क्वेश्चन करने होते हैं ओएमआर पे, अगर उसमें आप अच्छा स्कोर नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऐसे जाते हैं पढ़ते नहीं हैं, तो वो पचास नंबर भी नहीं लेके आ रहे इसमें, तो वो फेल हो जा रहे हैं। इस बार बहुत सारे बच्चे पाइथन में फेल हुए हैं, तो वो बोल रहे हैं कि पहले लिखने का होता था तो उसमें हम लिख देते थे बना बना के, तो वो अच्छा था। देखिए ये भी जो आपका EXAM PATTERN है, new exam pattern MCQ वाला, ये भी काफ़ी अच्छा है। अगर आप थोड़ी भी मेहनत कर लेते हैं भाई, सौ में से अगर आप मान लीजिए तीस चालीस क्वेश्चन आपने कर लिए हैं जो आपको आते थे, बाकी साठ क्वेश्चनों में अगर आप तुक्का भी लगाएंगे, मतलब जो ऑप्शन लगता है कि आपको ये हो सकता है, साठ क्वेश्चन में अगर आप तुक्का भी लगाते हैं तो पचास साठ क्वेश्चन आप सही कर सकते हैं, और पचास पचास नंबर आपको प्रैक्टिकल में अगर मिल जाते हैं तो आप पास हो जाते हैं डी ग्रेड से, ठीक है। तो ये है, तो ये भी कोई गलत नहीं है, लेकिन new exam pattern जो आपका ठीक है, MCQ वाला, ये काफ़ी अच्छा है। सौ क्वेश्चन आते हैं, MCQ टाइप के होते हैं और उनको आपको करने में भी आसानी होती है, ठीक है। लिखने में किसी को पाइथन में बताओ आप कैसे लिख दोगे कोई कोडिंग, लेकिन अगर आपको चार ऑप्शन मिलेंगे, कोई प्रोग्राम मिलेगा तो आप उसको अगर आपको आता है तो ठीक है, वरना पीछे वाले से किससे पूछ सकते हैं। और पूछना भी अगर आपको वहाँ पर नहीं हो पा रहा है कि आप किससे पूछें, तो आप अपने आप भी अगर तुक्का लगाएंगे तो वो आपने थोड़ा बहुत पढ़ा होगा तो आप उसको सही कर सकते हैं। और नहीं भी सही हो रहा है सौ में से तो पास होने लायक तो आप कर ही लोगे, कम से कम पचास साठ क्वेश्चन तो आप सही कर ही सकते हो अगर आपने थोड़ी भी पढ़ाई की है तो, ठीक है। तो new exam pattern जो आपका यही है, सौ क्वेश्चन आएंगे आपके, MCQ टाइप के होंगे, OMR सीट आपको मिलेगी और आपका जो टाइम मिलेगा दो घंटे का आपको टाइम मिलेगा, ठीक है। ये आपका new exam pattern. कितने नंबर का पेपर आएगा मैंने आपको बता दिया, सौ नंबर का पेपर आएगा, सौ क्वेश्चन होंगे, सौ नंबर के होंगे। नेगेटिव मार्किंग इसमें अभी तक नहीं है o level exam में आपके में, और आगे हो सकता है हो जाए, लेकिन अभी तक इसमें ट्रिपल सी की तरह नेगेटिव मार्किंग का कोई भी प्रावधान नहीं है, ठीक है। कितने नंबर लाना ज़रूरी है प्रैक्टिकल में और थ्योरी में, ये सबसे ज़्यादा कन्फ्यूजन का सवाल है आपके मन में। देखिए नंबर आपको कितने लाने होते हैं, अगर मैं आपको बताऊं कि मिनिमम से मिनिमम यानी कम से कम कितने नंबर आप ले आएँ प्रैक्टिकल में और थ्योरी में, ये बात ध्यान रखना कि प्रैक्टिकल में और थ्योरी में दोनों में पास होना ज़रूरी है अलग-अलग, क्योंकि अगर आपने प्रैक्टिकल का एग्ज़ाम दिया और थ्योरी एग्ज़ाम नहीं दिया तो भी आप फेल माने जाएंगे। आपने थ्योरी दिया, किसी वजह से प्रैक्टिकल का आपको एग्ज़ाम छूट गया तो भी आप क्या है फेल ही मानेंगे, चाहे आप थ्योरी में नब्बे प्लस करके आ गए ना सही और आपने प्रैक्टिकल छोड़ दिया तो आप फेल हो जाएंगे, ये आप समझ ले बात को, ठीक है। कोई बच्चे ऐसे भी बोल रहे हैं कि प्रैक्टिकल जैसे हमने दे लिया थ्योरी एग्जाम हम अगली बार दे लें, क्योंकि प्रैक्टिकल तो हमने दे दिया, प्रैक्टिकल फिर से नहीं देना पड़ेगा। तो आपको प्रैक्टिकल और थ्योरी एग्जाम दोनों एक साथ एक ही सेशन में देने होंगे। जैसे JANUARY में आपको जो एग्ज़ाम होंगे, JANUARY में ही आपको एग्ज़ाम देना होगा और JANUARY में ही आपको प्रैक्टिकल भी पास करना होगा, तभी जाके आप पास माने जाएंगे। ऐसा नहीं है कि JANUARY में आप थ्योरी एग्जाम दे लें और प्रैक्टिकल जो बचा हुआ है उसको आप जुलाई, जुलाई में दे लें 2023 में, तो वो पॉसिबल नहीं है, फेल माने जाएंगे आप और फिर से ही आपको एग्ज़ाम और जो प्रैक्टिकल है वो लॉक करना होगा, उसकी फ़ीस दोबारा कटेगी आपकी।
तो ये आपको समझनी होगी बात, ठीक है। दोनों को एक साथ एक ही सेशन में पास करना ज़रूरी है और दोनों को मतलब अलग-अलग पास करना ज़रूरी है, ठीक है। थ्योरी में और प्रैक्टिकल में कम से कम कितने नंबर अगर आप लाएँ तो पास हो जाएंगे, तो मिनिमम आप देखिए 50 नंबर अगर आप थ्योरी में लेकर आ जाते हैं और 50 नंबर ही आप प्रैक्टिकल में लेकर आ जाते हैं तो आपको डी ग्रेड दिया जाता है, आप डी ग्रेड से पास हो जाएंगे, ठीक है। 50-50 भी अगर लेकर आ जाते हैं आप, हो सकता है आप थ्योरी में ज़्यादा अच्छा करके आ जाएं, प्रैक्टिकल ज़्यादा अच्छा नहीं गया आपका, मान लें आपके थ्योरी में आ जाते हैं 80 प्लस नंबर और आप प्रैक्टिकल में लेकर आते हैं 40 नंबर, तो भी आप पास हो जाते हैं, क्योंकि इनका जो ओवरऑल बैठना चाहिए वेटेज वो सिक्सटी परसेंट फिफ्टी परसेंट का है, ठीक है। 50% आपके नंबर होने चाहिए दोनों को मिला के इनका जो वेटेज है। जैसे 50% का अगर आप निकालेंगे, 50% थ्योरी में आपको 60% का वेटेज लाना है और प्रैक्टिकल में आपको 40% का वेटेज लाना है। तो आप देखिए 60% 50 नंबर आप लाए थ्योरी में, उसको 60% निकालेंगे तो कितना बैठ जाएगा आपका, 30 नंबर बैठ जाएगा। और 40 नंबर जो आप 40% का वेटेज आपका प्रैक्टिकल में है, प्रैक्टिकल में आप लाए 50 नंबर, तो 50 नंबर का 40% आप निकालें तो वो बैठ जाएगा आपका 20। तो 20 और 30 कितने हो जाएंगे आपके, 50 नंबर हो जाएंगे, ठीक है। तो 50 पे यानी आप पास हो जाएंगे, 50% पे आपको पास किया जाएगा डी ग्रेड से। तो ये है इनका वेटेज। वेटेज से बच्चे ज़्यादा कन्फ्यूजन में है कि सर ये वेटेज क्या है, 60% का वेटेज थ्योरी में और 40% का वेटेज प्रैक्टिकल में। तो यही है कि दोनों को मिला के आप 50% लेकर आएँ तभी आप पास माने जाएंगे, अदरवाइज़ आपको फेल किया जाएगा, ठीक है। तो ये है आपका नेलेट का new exam pattern. और कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, उसका रिप्लाई आपको वहाँ पर मिल जाएगा। टेलीग्राम ग्रुप जरूर ज्वाइन कर लें और चैनल को सभी बच्चे सब्सक्राइब जरूर करें ताकि हमें भी थोड़ा सपोर्ट मिले और हम आपके लिए और मेहनत करें, ठीक है। JANUARY 2023 के लिए जो अभी जो मैंने वीडियो डाली थी जुलाई में, वो भी आप ज़रूर देख लें, वहाँ से आपको काफ़ी हेल्प मिलने वाली है, रिवीजन हो जाएगा आपका। वरना जुलाई में जो JANUARY में जो एग्ज़ाम होंगे उसके लिए भी हम जल्द ही क्लासेस स्टार्ट करेंगे। अभी थोड़ा टाइम नहीं मिल पा रहा है इसलिए आपकी क्लासेस नहीं आ पा रही हैं, ठीक है। बाकी आप थोड़ा मेहनत करें, कोई प्रैक्टिस सेट या कोई बुक आप मार्केट से ला सकते हैं, उसको पढ़िए अच्छे से। JANUARY में 14 JANUARY से आपके एग्ज़ाम स्टार्ट होंगे। जो नेलेट का टाइम टेबल है, डेट शीट है, वो उसमें लिखा है कि 14 JANUARY को आपका M1-R5 का एग्ज़ाम होगा, ठीक है। प्रैक्टिकल इस बार बाद में होंगे, प्रैक्टिकल के बाद मतलब प्रैक्टिकल बाद में होंगे, एग्ज़ाम जो है थ्योरी के वो पहले होंगे। लेकिन इस बार क्या हुआ था कि प्रैक्टिकल पहले हुए और थ्योरी एग्ज़ाम आपके बाद में हुए, इस बार ये हुआ था। लेकिन ये जो है नेलेट ने इस बार अच्छा किया है, क्योंकि प्रैक्टिकल अगर आपका पहले हो जाता था तो प्रैक्टिकल अच्छा नहीं जाता था कुछ बच्चों का, तो उसका प्रभाव आपके थ्योरी एग्जाम पे भी पड़ता था, क्योंकि बच्चे टेंशन में रहते थे कि प्रैक्टिकल हमारा अच्छा नहीं गया, उसका प्रभाव आपके थ्योरी एग्जाम पे भी पड़ा। आप अच्छे से पढ़ के नहीं गए, जो पढ़े आपने भूल गए, तो वो मतलब आप वहाँ पर फेल होने की ज़्यादा उम्मीद हो जाती थी आपकी। लेकिन इस बार प्रैक्टिकल बाद में होगा, थ्योरी एग्जाम अच्छे से दो पढ़ गए, फिर आपको पता चल जाएगा कि आपके कितने नंबर हैं, आंसर की आप चेक कर सकते हैं, उसी हिसाब से आप अपना प्रैक्टिकल दें मेहनत करके और आपको पास आप आसानी से हो सकते हैं इस बार, ठीक है। तो इस बार ये अच्छी बात है नेलेट की कि प्रैक्टिकल बाद में लिया जाएगा आपका, ठीक है। और आगे तक ये ऐसा होगा कि प्रैक्टिकल आपके बाद में होंगे, ठीक है। एग्जाम ऑफलाइन होगा बता दिया, new exam pattern क्या है वो बता दिया, नंबर कितने लाने होंगे ये मैंने आपको बता दिया। थ्योरी और प्रैक्टिकल में अलग अलग दोनों का मिला के 50% होना चाहिए, बस आप ये समझ लें जो वेटेज आएगा आपका थ्योरी और प्रैक्टिकल का दोनों को मिला के फिफ्टी परसेंट नंबर आपके बनने चाहिए, ये है, ठीक है। कभी आप ये सोचें कि तीस नंबर ले आएँ और पचास नंबर ले आए तो पास हो जाएंगे, ऐसा नहीं है। सौ नंबर भी अगर आप लेकर आते हैं दोनों में, मान लीजिए आप प्रैक्टिकल एग्जाम में लेकर आ गए साठ नंबर, ठीक है, और थ्योरी में लेकर आ गए आप चालीस नंबर, तो सौ सौ नंबर हो गए। लेकिन इनका वेटेज देखना आप कितना बैठ रहा है। अगर वेटेज पचास परसेंट का बैठ गया ओवरऑल तो आप पास हैं, अदरवाइज आप फेल हैं, ठीक है। नंबर सौ हैं लेकिन फिर भी फेल हो जाएंगे क्योंकि वेटेज जो है आपका वो फिफ्टी परसेंट नहीं बैठ रहा है आपका। तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है, दोनों को एक ही बार में पास करना ज़रूरी है और दोनों में ही आपको जो दोनों एग्ज़ाम है वो देने ज़रूरी हैं, एक छोड़ के एक नहीं दे सकते आप। अगली बार फिर आपको फिर लॉक करना पड़ेगा, फिर फीस कटेगी आपकी, ठीक है। तो ये बात आपको ध्यान में रख लेनी है। बाकी जो कोई कमेंट हो आपका, जो कोई डाउट हो, कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, वहाँ पे आपको रिप्लाई मिल जाएगा। जल्द ही आपकी क्लासेज स्टार्ट होंगी M1-R5 की भी, और आप अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। जो वीडियो हमने डाली है उनको देखिए और आपको मतलब काफ़ी हेल्प वहाँ से मिलने वाली है, ठीक है। तो जो भी क्वेश्चन पेपर अभी तक नैलेट के हुए हैं, जो क्वेश्चन पेपर है उनको आप सोल्व करिए। अगर आप मेहनत कर रहे हैं तो उनको सोल्व करिए, देखिए आपकी समझ में कोई क्वेश्चन आ रहा है या नहीं आ रहा है, और नहीं आ रहा तो कमेंट बॉक्स में आप उस क्वेश्चन को लिख सकते हैं, वहाँ पे आपको उसका सॉल्यूशन बताया जाएगा, ठीक है। तो सभी बच्चे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और भाई चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि हमें भी थोड़ा मोटिवेशन मिले। आपका यही सब्सक्राइब जो है हमें मोटिवेट करता है ताकि आपके लिए और अच्छा बेहतर से बेहतर कंटेंट हम लेके आएँ, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।